सब्सक्राइब कीजिए Ayurved samadhan को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे सबसे पहले हेल्थ के वीडियोस आप देख सकें।
Ayurved samadhan में आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे पौधे के बारे में जो दवाई का पौधा माना जाता है और उसकी मांग विदेशों में भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। दोस्तों, आपने किसी भी स्थान पर और किसी भी ऋतु में उगने वाला एक ऐसा पौधा देखा होगा जो पानी की कमी के बावजूद भी उगाता है। अरंडी का ये पौधा गांव में तो खेती का रक्षक और घर का पड़ोसी बनकर रहने वाला माना जाता है। अरंडी को बातनाशक, जकड़न दूर करने वाला और शारीरिक गतिशीलता को बनाए रखने वाला माना जाता है। खास तौर पर अरंडी की जड़ और पत्ते दवाई में प्रयुक्त होते हैं। इसके बीजों में से जो तेल निकलता है उससे वायु के तमाम 80 प्रकार के रोग खत्म हो जाते हैं। तो चलिए आज विस्तार से हम अरंडी के फायदे जान लेते हैं। सबसे पहला है, ये फटी एड़ियों का इलाज करता है। हल्के गर्म अरंडी के तेल को रात के समय में फटी हुई एड़ियों पर लगाएं और सुबह अपनी एड़ियों को गुनगुने पानी से धो डालें। ऐसा अगर फटी एड़ियों में आप करेंगे और लगातार ऐसा करते रहेंगे तो कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपकी फटी एड़ियां बिल्कुल ठीक हो गई हैं। अगला है, जोड़ों के दर्द से राहत दिलाता है। जोड़ों के दर्द के उपचार के लिए कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व जोड़ों के दर्द को ठीक करते हैं। हर रोज़ कैस्टर ऑयल से जोड़ों पर मालिश करने से जोड़ों का दर्द अपने आप ठीक हो जाता है। अगला है, आंतरिक चोट को मिटाता है। अरंडी के पत्ते के काढ़े में हल्दी डालकर दर्द वाले स्थान पर गरम-गरम डालें और उसके पत्ते उबालकर हल्दी डालकर चोट वाले स्थान पर बांध लें। आप देखेंगे कि आपको बहुत फ़ायदा हुआ है। अगला है, गांठ मिटाने के लिए अरंडी के बीज और हरड़े समान मात्रा में लेकर पीस लें। इसे नई गांठ पर बांधने से वो तत्काल बैठ जाएगी। अगर लंबे समय से पुरानी गांठ होगी तो भी पक जाएगी और फूट जाएगी। अगला है, बाल उगाने के लिए इसका प्रयोग भी किया जाता है। अगर आपके सिर में कम बाल हैं या भौहें पतली हैं तो हर रोज़ अरंडी के तेल का प्रयोग कीजिए। सोते समय भौहों पर जहां बाल कम हैं हल्का अरंडी का तेल लगाएं। कुछ दिन तक नियमित प्रयोग करने से फर्क आपको दिखाई देने लगेगा। अगला है, सूजन को दूर करते हैं अरंडी के पत्ते। अरंडी के पत्तों पर सरसों का गर्म तेल लगाकर सूजन वाली जगह पर बांधें या चाहें तो अरंडी के तेल से सूजन वाली जगह पर मालिश करें। इससे दर्द और सूजन में आपको आराम मिल जाएगा। अगला है, नाखूनों को चमकदार बनाने के लिए अरंडी के तेल को हल्का सा गर्म करें और इसमें अपने हाथ के नाखूनों को कुछ देर के लिए डुबोएं और फिर उनकी मालिश करें। आप चाहें तो नाखूनों को डुबोने की जगह कॉटन की मदद से नाखूनों पर तेल लगाकर मालिश कर सकते हैं। इससे आपके नाखून चमकने लगेंगे। अगला है, कब्ज की समस्या में शोध के मुताबिक अरंडी के तेल के प्रयोग से कब्ज की समस्या को दूर किया जा सकता है। सुबह 1 चम्मच अरंडी का तेल लेने से कब्ज की समस्या से छुटकारा मिलता है। आप चाहें तो इसे संतरे के जूस, करौंदे का जूस या अदरक के जूस के साथ मिलाकर भी ले सकते हैं। ध्यान रहे, 3 दिन से ज़्यादा अरंडी का तेल ना लगाएं। अगला है दाद। दाद की समस्या से अगर आप परेशान हैं तो आप अरंडी के तेल का प्रयोग कीजिए। इसमें मौजूद अनडाइसिक्लिनिक एसिड फंगल इन्फेक्शन को खत्म करने में मदद करता है। अरंडी के तेल को प्रभावित क्षेत्र पर पूरी रात लगे रहने दें। हर रात को सोने से पहले उस स्थान पर अरंडी का तेल लगाएं। अगर आपके शरीर में कहीं तिल हैं तो उनको दूर करने के लिए भी अरंडी बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। शरीर पर जन्म से तिल हों और उन्हें दूर करना आप चाहते हैं तो अरंडी के पत्तों की डंडी पर थोड़ा सा कली चूना लगाकर उसे तिल पर घिसने से वो तिल गिरकर झड़ जाते हैं। दोस्तों, Ayurved samadhan जीवन जीने की एक पद्धति है जिसमें बताए गए nuskhe वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए Ayurved samadhan, क्योंकि Ayurved samadhan है हर रोग का निदान।